नमस्कार, मैं दीपाली, आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 27 जुलाई 2024 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पॉजिटिविटी से भरा हो सकता है। अपने आप को संगठित करिए, नियंत्रित करिए। नेगेटिविटी अब आपके जीवन से ऑलमोस्ट जा चुकी है। चैलेंजेस फेस करके आप आगे आ गए हैं, अब आगे की तरफ आपको बढ़ना चाहिए। परिवार के लिए, परिवार के साथ कुछ ना कुछ आप सोच सकते हैं। आपके द्वारा आज के दिन लिया गया निर्णय आपके और आपके परिवार के लिए लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल स्टेबिलिटी देकर जा सकता है। जो लोग कंट्री से बाहर सेटल होने के बारे में विचार कर रहे थे, अब वो परिस्थितियां उनके सामने आज के दिन कोई ना कोई ऑप्शन लेकर आ सकती हैं। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस बिल्कुल अनुकूल है वृषभ राशि वालों, मन आपका शांत है, परिस्थितियां आप आपके मैं कहूँगी कंट्रोल में हैं। जो सिचुएशंस आपको पहले परेशानी दे रही थी, अब आपने उन पर अपना कंट्रोल बना लिया है। कुछ ना कुछ ट्रांसफॉर्मेशन के आप जोन में हैं। आज के दिन कुछ ना कुछ आपके जीवन में परिवर्तित हो रहा है। कुछ आप अपने लिए क्रिएट कर पा रहे हैं या अपने लिए कुछ ना कुछ आप बदल पा रहे हैं। अब ये चुनाव, ये परिस्थिति आपके लिए काफ़ी काबिल तारीफ है। इसी को पकड़िए, आगे चलते चलिए। आपको अपने जीवन में कुछ ना कुछ एक लक्ष्य या नया एम्बिशन या कुछ नई विचारधारा आज के दिन ज़रूर देखने को मिलेगी। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के संबंध में आज का दिन सबसे ज़्यादा लाभदायक माना जा सकता है। निवेश करने के ऑप्शंस को अगर आप सही से एक्सप्लोर करेंगे तो आप अपने लिए आज के दिन पॉजिटिविटी ले पाएंगे। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। परिवार के साथ बिताया गया समय मिथुन राशि वालों आज के दिन आपको और रेजुविनेट करके जाएगा। आपके द्वारा लिया गया कोई भी निर्णय आज के दिन आपके और आपके परिवार के लिए पॉजिटिव दिशा में मूव कर सकता है। परिवार के साथ रहिए, परिवार के लिए कुछ ना कुछ सोचते रहिए, निरंतर प्रयासरत रहिए। कार्य क्षेत्र में आपके लिए स्थिरता बनी हुई है। जो लोग नौकरी चेंज करने के लिए कुछ ना कुछ प्रयास कर रहे थे, अब उनके लिए वो पॉजिटिविटी आनी शुरू हुई है। लंबे समय से चल रहा पारिवारिक तनाव भी कम होता हुआ नजर आएगा। भाई बहन से आपको आज के दिन सपोर्ट या कोई बहुमूल्य राय आज के दिन मिल सकती है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं आपको सता सकती हैं। स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना है, मन को शांत रखना है, पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करते हुए आगे बढ़ें। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के लिए कोई ऐसा निर्णय ले रहे हैं जहां पर आपको उसको रिव्यू करने की ज़रूरत है। स्ट्रैटेजीज अगर आप किसी एक प्रोजेक्ट पे, किसी काम में, किसी सिचुएशन में लगा रहे हैं तो वहां पर आपको थोड़ा सा एक तर्कों का सहारा लेते हुए आपको उसके लिए कुछ ना कुछ नया कंक्लूजन निकालना पड़ेगा।
परिवार के लिए कुछ ना कुछ नई योजना बना रहे हैं, गेट टुगेदर प्लान कर रहे हैं, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कमी है, उसका आज के दिन आपको अवलोकन करना चाहिए। फाइनेंशियल लॉसेस इंडिकेटिव हैं, इसलिए आज के दिन सोच समझकर आपको आ, समझदारी के साथ निवेश करने की सोचनी चाहिए। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। आपके लिए पॉजिटिविटी इंडिकेटेड है सिंह राशि वालों, कुछ खास चिंता का विषय नहीं है, मन आपका शांत है। आ, आप अपने लिए कुछ ना कुछ नया काम कर सकते हैं या मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज पे भी आज के दिन आप सोच सकते हैं। साइड बाय साइड आप अपनी नौकरी भी कर रहे हैं और दूसरा काम भी चल रहा है, तो इस तरह के आप इक्वेशंस पे काम कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप कोई आपका जीवन में कोई ऋण चल रहा था तो उसकी रिपेमेंट कैपेसिटी अब तैयार होगी, यानी कि उसको रीपे करने की पोजीशंस में अब आप आएंगे और जल्दी या टाइमली से टाइमली तरीके से अब आपका रीपेमेंट भी होगा। तो आपकी एक जो फाइनेंशियली आप बर्डन्ड थे या आपको कोई चिंता थी, तो अब वो सिचुएशंस आपकी साझा होती हुई नजर आएंगी। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। कन्या राशि वालों, आज के दिन आपका सामान्यता रहेगा, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। छोटा मोटा वर्बल स्पैट या छोटी मोटी मिसकम्युनिकेशन परिवार के साथ या निजी संबंधों में हो सकती है। तो कम्युनिकेशन को आज के दिन क्रिस्टल क्रिस्टल क्लियर रखना है, शब्दों का चयन या प्रयोग सोच समझ के करना है। ना आपको सम, सामने वाले की बात अन्यथा लेनी है और अपनी बात भी आपको जिस संदर्भ में आप कर रहे हैं कोशिश यही करनी है कि सामने वाला भी उसी पर्सपेक्टिव में उसको देखे या समझे या परखे। आज के दिन अपने खान पान पे भी आपको नियंत्रण रखने की कोशिश करनी चाहिए। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। आपके लिए सिचुएशंस तुला राशि वालों बिल्कुल अनुकूल है, मन आपका शांत है। आज के दिन आप अपने ऊपर काम करेंगे तो आप अपने लिए कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव निकाल पाएंगे। लंबे समय से अगर आप अपने जीवन में कुछ चीज़ लाने की कोशिश कर रहे थे, इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश कर रहे थे, किसी नई योजना पे काम कर रहे थे, लाइफस्टाइल इंप्रूव करने पे काम कर रहे थे, अब वो सिचुएशंस आपके लिए सामने आएंगी और आपके लिए कोई ना कोई समाधान या सोल्यूशन निकलेगा, तो वो आपके लिए काफ़ी अच्छी एक परिस्थिति है। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने और अपने परिवार के लिए कोई ठोस निर्णय लीजिए। अपने ऊपर क्वालिटी टाइम बिताते हुए अपने लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करने के लिए आज के दिन आपको समय निकालना चाहिए। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। सिचुएशंस बिल्कुल अनुकूल हैं वृश्चिक राशि वालों, कुछ खास उतार चढ़ाव नहीं है, सामान्यतः आपकी परिस्थिति रहेगी। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति आपको थोड़ा सा सचेत रहने की ज़रूरत है। साथ ही साथ आज के दिन आप अपने जीवन में जिसको अपना मेंटोर मानते हैं, गुरु मानते हैं, उनके द्वारा आज के दिन आपको बहुमूल्य राय या कुछ सूचना मिल सकती है, उसको आपके अपने जीवन में लागू करना चाहिए। वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ने की आपको निर्देश भी देकर जाएगी या कुछ संकेत भी देगी। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। आज का दिन आपका बिजिएस्ट डे माना जा सकता है, खासतौर से सेकेंड हाफ के दौरान, और आप कहीं ना कहीं ओवर थिंकिंग का भी शिकार हो सकते हैं। तो आज के दिन की शुरुआत आपको सोच समझ के करने की कोशिश करनी चाहिए। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई लीगल बैटल अगर आप लड़ रहे हैं तो वहाँ पर आपके लिए कुछ ना कुछ नेगेटिविटी आ सकती है, तो वहाँ पर आपको अपनी रिव्यू करनी है स्ट्रैटेजी, और साथ ही साथ आज के दिन आपको अपने लिए, अपने जीवन में आप कहाँ जा रहे हैं, कहाँ पहुँचना चाह रहे हैं, किन ऑप्शंस को आप अख्तियार करके आगे बढ़ रहे हैं, इस पे आपको रिव्यू करना चाहिए। परिवार का सपोर्ट तो बना रहेगा, लेकिन आज के दिन आपको अपनी ओवर थिंकिंग को कंट्रोल करने की कोशिश करनी चाहिए। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, आज का दिन आपका सामान्यता रहेगा, कुछ खास आपको उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। आज के दिन आप अपनी सिचुएशंस को और पॉजिटिव करने के लिए अपने मन को और शांत करिए, आगे बढ़ते चलिए, आपको सब तरफ से पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। आज जो लोग अपने लिए सिचुएशंस को और पॉजिटिव करना चाह रहे थे लेकिन चलते चलते कहीं ना कहीं नेगेटिविटी उनको मिल रही थी, तो मैं उनसे सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि मन को शांत रखिए। आप जिस राह पे चल पड़े हैं वो बिल्कुल ठीक है। अपने कॉन्फिडेंस लेवल को अप करिए। आत्मबल में वृद्धि के लिए आप अपने किसी परिवार के वरिष्ठतम जो सदस्य हैं उनके साथ बैठ सकते हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं, उनसे अपनी प्रॉब्लम डिस्कस कर सकते हैं। कहने का मतलब ये कि आपकी स्ट्रैटेजीज में कहीं कोई कमी नहीं है, लेकिन आत्मबल में आज के दिन कमी जो आ रही है उसको आप बुजुर्गों के साथ से, उनके आशीर्वाद से आप आज के दिन उसको सामान्यता कर सकते हैं। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुंभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आ सकता है। कार्य क्षेत्र में अगर आप कुछ चेंज करना चाह रहे थे, चाहे नौकरी चेंज करना चाह रहे थे, लोकेशन चेंज करना चाह रहे थे, कंट्री चेंज करना चाह रहे थे, कुछ पेपर वर्क आपका कहीं स्टकअप था, वो अब सिचुएशंस आपके लिए पॉजिटिव होती हुई नजर आएंगी। आ, किसी व्यक्ति विशेष की तरफ से मिल रही कोई बहुमूल्य राय आपके जीवन में नवीनतम पॉजिटिविटी लेकर आ सकती है। आज के दिन खूबसूरत बात यह है कि आप अपने लिए भी टाइम निकाल पाएंगे और अवलोकन करेंगे आप सभी उन स्ट्रैटेजीज़ का जो आपने अपने लिए बनाई हैं, और अगर उन स्ट्रैटेजीज़ पे काम करेंगे तो आप अपने लिए और अपने परिवार के लिए कुछ ना कुछ बहुत अच्छा ऑप्शन लेकर आज के दिन को आप अच्छे से बिता सकते हैं। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। आपके लिए सब कुछ ठीक है मीन राशि वालों, कुछ खास नेगेटिविटी नहीं है, लेकिन मोमेंटम बनाना या कंसिस्टेंसी बनाना जीवन में बहुत ज़रूरी है। नए इनिशिएटिव्स तो आपने अपने जीवन में ले लिए हैं, लेकिन एक लेवल पे चलते हैं और रुकते हैं, चलते हैं, रुकते हैं, तो ये सिचुएशंस आपको कंट्रोल करने की कोशिश करनी चाहिए। कंसिस्टेंसी के साथ चलें, नवीनतम ऑप्शंस आपके लिए और पॉजिटिविटी ला सकते हैं। मन को शांत रखें। साथ ही साथ आज के दिन उन सभी योजनाओं पे आपको काम करना चाहिए जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी या इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड थे और कहीं कहीं वो चलते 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 कहीं ना कहीं उसमें नेगेटिविटी आ रही थी, तो अब आपके लिए पॉजिटिविटी आ सकती है अगर आप अपने ऑप्शंस को सही से एक्सप्लोर करें तो। आज के दिन परिवार में आपके लिए समानता परिस्थिति बनी रहे, समान भाव से, समत्व से सबको देखें तो आपकी सिचुएशंस पॉजिटिव रहेंगी। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।